नमस्कार दोस्तों, YouTube channel Zindagi Bachao में आपका स्वागत है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। तो दोस्तों, आज हम वीडियो में देखेंगे कि जो हार्ट पे अटैक आता है, हार्ट अटैक, उससे कैसे बचें। क्योंकि आजकल आप देख रहे हो बिल्कुल यंग एज में ही हार्ट अटैक आना शुरू हो गया है, पैंतीस चालीस साल की एज में। और जो इंडिया में जो मृत्यु हो रही है उनमें सबसे बड़ा कारण हार्ट अटैक है। तो इससे कैसे बचा जाए? तो सबसे पहले तो इसमें किसमें होने के चांस ज़्यादा रहते हैं। अगर आपका वज़न ज़्यादा है तो आपको हो सकता है, अगर आपको sugar की बीमारी है तो हो सकता है, अगर आपका bp cholesterol ज़्यादा है तो हो सकता है, या अगर आपकी फैमिली में पहले आपके दादा परदादा फादर को हुआ है तो आने के चांस थोड़े ज़्यादा रहते हैं। तो इसलिए इससे जो बचने का तरीका है, सबसे पहला तो क्या है, मोटापा। क्योंकि मोटापा सब बीमारियों की जड़ है, इसलिए अपना वज़न कंट्रोल रखें, कम रखें, अपनी हाइट और एज के अनुसार ही आपका वज़न होना चाहिए। अगला है घी, तेल, डेयरी प्रोडक्ट्स कम खाएं। जितना आप एक्सरसाइज वगैरह पसीना शरीर से निकाल रहे हो उसी के हिसाब से आपको इन सब चीज़ों का यूज करना चाहिए। अगला है जंक फूड, जो बर्गर चाउमीन की दुकानों पे देखा होगा आपने कैसे भीड़ लगी रहती है, तो उन सबको अवॉइड करो, कम से कम यूज़ करो, क्योंकि उसके अंदर जो ऑयल यूज होता है वो अच्छी क्वालिटी का यूज़ नहीं करते हैं। तो अगला है नमक। नमक हमें लगभग पाँच छः ग्राम तक पर डे खाना चाहिए, लेकिन हम इसका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं, हर चीज़ में नमक डाल रहे हैं। अगला है sugar, चीनी, जो मीठा हम खाते हैं सबसे ज़्यादा तो चाय के अंदर और मिठाइयाँ, चाय और इसके सिवा भी बहुत चीज़ों में हम पेस्ट्री वगैरह, चॉकलेट खा ली, तो इस सबसे बचें, मीठा कम करें। अगला है फ्रूट और ग्रीन वेजिटेबल। तो जो फल और हरी सब्जियां हैं उनमें बहुत प्रकार के विटामिन, मल्टीविटामिन तो रहते ही हैं, ये हार्ट के लिए भी अच्छे रहते हैं। उससे अगला है ओमेगा थ्री फैटी एसिड, ये हार्ट के लिए बहुत अच्छे रहते हैं और आपके ट्री ट्राइग्लिसराइड को भी कंट्रोल रखते हैं। तो इससे ये सबसे ज़्यादा तो फैटी फिश होती हैं उसमें होते हैं, तो वो आप खा सकते हैं। इसके सिवा नट्स वगैरह, अखरोट वगैरह, उनमें भी अच्छी मात्रा में ओमेगा थ्री मिल जाता है। अगला है अल्कोहल। अगर आप अल्कोहल नहीं पी रहे हैं तो बहुत अच्छा है, अगर आप ले रहे हैं तो कंट्रोल करें, दो पैक तक 120 एम एल तक ही लें।
अगला है स्मोकिंग। स्मोकिंग से बचें, क्योंकि धूम्रपान आपके हार्ट के लिए बहुत नुकसान करता है। अगला है टेंशन, स्ट्रेस। तो स्ट्रेस वगैरह से बचें, कम से कम स्ट्रेस लें दिमाग पर, और अगर कंट्रोल नहीं हो रहा है तो साइकेट्रिक्स, साइकेट्रिक डॉक्टर को आप अपना दिखाएं और ट्रीटमेंट करवाएं। अगला है नींद। इसके लिए नींद बहुत ज़रूरी है। आप पर डे छः से आठ घंटे नींद ज़रूर लें। और आगे क्या है, अगर आपकी जो दवाइयाँ चल रही हैं bp की, आपकी cholesterol की, तो वो कंटिन्यू रखें और बीच-बीच में टेस्ट कराते रहें, अपना bp चेक कराते रहें और cholesterol चेक कराते रहें, जो लिपिड प्रोफाइल होता है। इन सब का ध्यान रखें और डॉक्टर से सलाह लेते रहें। धन्यवाद दोस्तों।